नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा armenia और azerbaijan देशों के बीच में कई सालों से चल रही एक लड़ाई के बारे में। Nagorno - Karabakh नाम के एक क्षेत्र को लेकर ये दोनों देश कई बार आपस में लड़ चुके हैं और रिसेंटली यानी कि नवंबर 2021 में भी इन दोनों के बीच में एक झड़प हुई है, आर्मीज के बीच में क्लैश हुआ है। 2020 में काफी बड़ा क्लैश हुआ था। तो इस पूरे लड़ाई का इतिहास क्या है, इन दोनों देशों के बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट आखिर क्यों है, what is the history of this Nagorno Karabakh region, इसी को हम जानेंगे इस lecture में। तो ये रीसेंट कॉन्फ्लिक्ट है जिसमें कुछ सैनिकों की मौत भी हुई है, लेकिन अभी कल की जो न्यूज आई है उसके अनुसार सीज फायर हो गया है रशिया की मध्यस्थता से। आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे फॉलो जरूर कीजिए ताकि आप वहां पर होने वाली मेरी क्लासेस या स्पेशल सेशंस का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें। जैसे कि अभी 20 से 22 नवंबर को चैंपियंस कॉन्क्लेव होने वाला है, इसमें कई एक्सपीरियंस ब्यूरोक्रेट्स और रीसेंट UPSC Toppers आएंगे, कई एजुकेटर्स उनसे बात करेंगे और इन सेशंस में आपको ये जानने को मिलेगा कि इनके एक्सपीरियंस से आप क्या हासिल कर सकते हैं। देखिए, वैसे तो तजुर्बा जिंदगी में गलतियां करने से होता है, लेकिन जिंदगी इतनी भी लंबी नहीं और आपके पास इतने अटेम्प्ट्स नहीं कि आप सारी गलतियां दुनिया की दोहरा दें। तो दूसरों की गलती से सीखिए, इनके एक्सपीरियंस से लर्न कीजिए और थोड़ा इंस्पायर भी होइए। तो चैंपियंस कॉन्क्लेव में हिस्सा जरूर लें। नीचे पहले कमेंट में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। 22 नवंबर को मेरा सेशन हो रहा है मिस अक्षिता के साथ। She is the rank 69 of this year's UPSC exam, यानी कि 2020 के रिजल्ट के अनुसार। तो इनसे हम डिस्कस करेंगे कि एक एस्पिरेंट का डेली शेड्यूल कैसा होना चाहिए और कई अन्य पॉइंट्स होंगे, आप लोग भी सवाल पूछ सकते हैं। तो do join us in this live session at 6 PM on Monday. अब एक सवाल है आप लोगों के लिए, क्वेश्चन का आंसर जरूर देना। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है बट मैं चाहूंगा कि आप इसका जवाब दें। तो देखो, upsc इसी तरह के क्वेश्चन पूछता है, जब अगर कॉन्फ्लिक्ट हुई है तो चर्चा में आ गया टॉपिक, तो ये सवाल आ जाएगा और एक चौथा स्टेटमेंट यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट से रिलेटेड भी जोड़ देंगे। तो यहाँ पर तीन बातें मैं आपसे पूछ रहा हूँ। Lake Sevan is a fresh water lake located in Armenia, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, Armenia has a coast line on the Black Sea. तीसरा, Armenia and Azerbaijan are members of the EAEU, Eurasian Economic Union. तो तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको मुझे बताना है। आंसर दूंगा lecture के अंत में। और इसी तरह के और क्वेश्चंस मैं डिस्कस करता हूं अपने current affairs mock test series में जो Unacademy प्लेटफॉर्म पर होती है as part of a special class. It is free for everyone, so you can join that as well. अब इन दोनों देशों की लड़ाई के बारे में डिस्कस करने से पहले हम ये देख लें कि इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन कहाँ है। तो ये दोनों देश सिचुएटेड हैं उस एरिया में जिसे हम कहते हैं कॉकेसस। तो ये कॉकेसस पर्वत हैं और इन्हीं पर्वतों के बीच में ये दो देश हैं, armenia, azerbaijan, एक और देश है जॉर्जिया, यहाँ पर उत्तर में है रशिया, इधर ईस्ट में आ जाता है, आई एम सॉरी वेस्ट में आ जाता है टर्की, ईस्ट में आ जाएगा कैस्पियन सी, ये कैस्पियन सी है, ये ब्लैक सी है, और यहाँ पर दक्षिण में है ईरान। तो ये लोकेशन है इन दोनों देशों की, आप देख सकते हैं they are situated right in the middle of Russia.
टर्की एंड ईरान। और यहाँ पर ये जो पूरा क्षेत्र है, ध्यान रखना, इसको कहते हैं कॉकेसस, क्योंकि यहाँ पर कॉकेसस माउंटेन रेंज है। ऐतिहासिक तौर पर यह क्षेत्र ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा था, इसीलिए यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कल्चर टर्की का अभी भी मौजूद है। लेकिन ये जो armenia का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में क्रिश्चियन रिलीजन मेजॉरिटी है और azerbaijan में इस्लाम मेजॉरिटी में है। ऐतिहासिक तौर पर मिडिवल टाइम पीरियड में ये पूरा क्षेत्र ऑटोमन एम्पायर के अधीन हुआ करता था, इसीलिए आज भी यहाँ पर टर्की से काफी क्लोज कल्चरल लिंक्स हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि ऑटोमन एम्पायर का सेंटर क्या था, यही वाला, ये वाला क्षेत्र टर्की। तो इसीलिए azerbaijan का कल्चर काफी हद तक टर्की से मिलता जुलता है। लेकिन armenia देश जो है ये एक क्रिश्चियन मेजॉरिटी कंट्री है और ऑटोमन एम्पायर के अधीन भी ये एक क्रिश्चियन मेजॉरिटी एरिया हुआ करता था। अब 1920 के बाद यानी कि वर्ल्ड वॉर वन के बाद ये दोनों ही क्षेत्र ऑटोमन एम्पायर से छीन कर दे दिए जाते हैं रशिया को। रशिया उस समय यूएसएसआर बनने ही वाला था, तो यूएसएसआर के कंट्रोल में ये वाला क्षेत्र आ जाता है। और 1991 में जब रश-, सोवियत यूनियन का विघटन होता है तो उसके बाद ये दोनों देश भी आजाद हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर ये दोनों देश पहले ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा थे, उसके बाद सोवियत यूनियन का हिस्सा थे और 91 के बाद से आजाद हैं और उसी के बाद से इनके बीच में कई बार लड़ाई छिड़ चुकी है। लड़ाई मेनली इस क्षेत्र को लेकर छिड़ी है जिसको आप पर्पल कलर में देख सकते हैं, Nagorno - Karabakh नाम का ये क्षेत्र है। तो इस रीजन को लेकर ये दोनों लड़ रहे हैं। बिल्कुल ब्रीफ में अगर मैं आपको बताऊं तो इस क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं आर्मीनियन, लेकिन हिस्टोरिकली ये azerbaijan का पार्ट रहा है। तो यहाँ के जो आर्मीनियन एथनिसिटी के लोग हैं वो कहते हैं कि हमें armenia का हिस्सा बनना है और इसी बात को लेकर ये पूरी लड़ाई है। Nagorno - Karabakh क्षेत्र armenia का azerbaijan में एक एनक्लेव है। एनक्लेव यानी कि एक ऐसा क्षेत्र जो ज्योग्राफिकली इससे जुड़ा हुआ नहीं है armenia से और दूसरे देश के अंदर है। तो ये क्लासिक एग्जांपल है एनक्लेव का। बस एक छोटा सा कॉरिडोर यहां पर इसे armenia से जोड़ता है। जो बातें मैंने आपको मैप के साथ साथ बताई थी वही यहाँ स्लाइड पर लिखी हैं ताकि आप पीडीएफ डाउनलोड करें तो आपको कोई दिक्कत ना हो रिवाइज करने में। तो कॉकेसस क्षेत्र के अंदर ये दोनों देश स्थित हैं। armenia में मेजॉरिटी रिलीजन क्या है? ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी, और azerbaijan में मेजॉरिटी रिलीजन है इस्लाम। ईस्टर्न armenia यानी कि armenia का कुछ हिस्सा जारिस्ट रशिया के अधीन था, ज्यादातर हिस्सा ऑटोमन एम्पायर के अधीन आया करता था। आर्मीनियंस को ऑटोमन एम्पायर ने काफी परसिक्यूट किया था। इनफैक्ट आर्मीनियन जेनोसाइड हुआ था वर्ल्ड वॉर वन के दौरान, जब क्रिश्चियंस की हत्या करी गई थी, जेनोसाइड किया गया था ऑटोमन एम्पायर की आर्मीज के द्वारा। प्रथम विश्व युद्ध के समाप्त होने के बाद ऑटोमन एम्पायर हार जाता है, वहां पर एक इंटरनल रेवोल्यूशन होता है जिसके बाद सेक्युलर टर्की के रूप में, देश के रूप में स्थापना करी जाती है गवर्नमेंट की मुस्तफा कमाल पाशा के द्वारा, और इनकी जो टेरिटरीज है ऑटोमन एम्पायर की वो इनके हाथ से छीन कर दे दी जाती है सोवियत यूनियन को। जब सोवियत यूनियन बनता है तब उस समय armenia उसके फाउंडिंग मेंबर्स में से एक था, तो जो सोवियत यूनियन है उनमें से एक सोवियत armenia की भी थी। So it became Armenian Soviet Socialist Republic, और 91 में जाकर ये आजाद होता है यूएसएसआर से और एक फिर से इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाता है। अब जब तक सोवियत यूनियन की सेंट्रल अथॉरिटी थी, जब तक मॉस्को का शासन था, तब तक यहां पर स्थिति कंट्रोल में थी, अलग-अलग एथनिसिटी के लोग भी एक साथ रह रहे थे। लेकिन जैसे 1980s में ये लगने लगता है कि सोवियत यूनियन का विघटन होगा, उसी समय Nagorno - Karabakh क्षेत्र के लोग जो कि एथनिक आर्मीनियन थे, उन्होंने ये कहा कि अब हमें azerbaijan एसएसआर से निकालकर armenia के साथ आप जोड़ दो, हम एडमिनिस्ट्रेटिवली उनके साथ जुड़ना चाहते हैं ताकि भविष्य में जब armenia देश बनेगा तो हम उसका हिस्सा बनना चाहेंगे। तो इस मैप में आप देख सकते हो कि अब ये टेरिटरी थी तो azerbaijan में, क्योंकि सोवियत यूनियन ने इनको azerbaijan के साथ रखा। उन्होंने कहा कि देखो टेरिटरी azerbaijan के अंदर है तो यहीं पर रहेगी। तो हालांकि ये एथनिकली आर्मीनियन मेजॉरिटी वाला एरिया था, क्रिश्चियंस वाला एरिया था, लेकिन इसे मुस्लिम मेजॉरिटी azerbaijan के साथ जोड़कर रखा गया सोवियत यूनियन के द्वारा। लेकिन जब सोवियत यूनियन ही टूटने की कगार पर था तो 1988 में Nagorno - Karabakh की जो लोकल पार्लियामेंट थी उसने एक रेजोल्यूशन पास किया कि हमें तो armenia के साथ जोड़ दो। जैसे ही ये रेजोल्यूशन पास हुआ उसके बाद से ही यहाँ पर छुटपुट झड़प होनी शुरू हो गई azerbaijan और Nagorno - Karabakh के लोगों के बीच में। 91 में जब ऑफिशियली सोवियत यूनियन का विघटन हो जाता है और azerbaijan और armenia दोनों इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, तो इंडिपेंडेंट होते ही सबसे पहले इनके बीच में इसी Nagorno - Karabakh को लेकर एक लड़ाई शुरू हो जाती है, क्योंकि azerbaijan जो है उसने इंडिपेंडेंट होते ही सबसे पहले इस Nagorno - Karabakh की जो सरकार थी, जो इनकी रीजनल गवर्नमेंट थी, उसकी शक्तियां छीन ली। Nagorno - Karabakh के लोगों ने azerbaijan के खिलाफ बगावत कर दी और इस बगावत में armenia ने इन्हें पूरा मिलिट्री सपोर्ट दिया। तो 92 से 94 के बीच में हुए इस युद्ध को फर्स्ट Nagorno - Karabakh वॉर कहा जाता है। 2020 में जो सेकंड कॉन्फ्लिक्ट हुई है, बड़ी कॉन्फ्लिक्ट, उसको सेकंड वॉर कहते हैं, और बीच में कई छिटपुट छोटी मोटी लड़ाइयां हो चुकी है। अब ध्यान देना कि armenia ऑफकोर्स सपोर्ट करेगा Nagorno - Karabakh को, और armenia को सपोर्ट करता है mostly Russia because of their close cultural ties, और दूसरी तरफ azerbaijan को टर्की हमेशा सपोर्ट करता है। तो ये जो लड़ाई थी इसके अंदर हुआ क्या कि ये वाला जो एरिया है ये एक तरह से सेमी इंडिपेंडेंट हो गया। तो यहाँ पर जो आपको डार्क ब्राउन कलर में टेरिटरी नजर आ रही है ये Nagorno - Karabakh रिपब्लिक के रूप में घोषित कर दिया जाता है। यहाँ पर कंट्रोल डी फैक्टो इनकी खुद की मिलिट्री का था जो पूरी तरह से armenia के द्वारा सपोर्टेड थी। तो ये क्षेत्र एक तरह से ऑटोनॉमस रीजन के रूप में अपने आप को गवर्न कर रहा है तब से। तो है ये azerbaijan का पार्ट, दुनिया में कोई सरकार अभी तक ऐसी नहीं है जो इसे armenia का हिस्सा मानती हो। ज्यादातर देश इसे azerbaijan का ही टेरिटरी मानते हैं। इनफैक्ट आप मैप वगैरह में कहीं भी देखेंगे तो it will not be shown as a separate country, लेकिन ये अपने आप को ऑटोनॉमस डिक्लेयर करके अपने आप को रूल कर रहा है और वो पूरा armenia के सपोर्ट से किया जा रहा है। ओके, तो तभी से ये रीजन सेमी ऑटोनॉमस रहा है। 2020 में इन दोनों देशों के बीच में फिर से एक बड़ी जंग होती है। इस बार साढ़े छह हजार लोग मारे गए। एग्जैक्टली एक साल पहले ये कॉन्फ्लिक्ट हुई थी, बहुत बड़े क्लैशेस थे। अगेन साढ़े छह हजार लोग मारे जा रहे हैं, एक करोड़ तीस लाख की टोटल आबादी है दोनों देशों की मिला के। तो जस्ट इमेजिन कि ये कितना बड़ा नंबर है फॉर देयर पॉपुलेशन। आखिरकार ये लड़ाई कुछ हफ्ते चलने के बाद रशिया की मध्यस्थता के कारण खत्म होती है और इसमें armenia ने कुछ टेरिटरी अपने कंट्रोल में ले ली थी, वो इन्हें देनी पड़ी azerbaijan को। तो azerbaijan से रशिया की कोई दुश्मनी नहीं है, रशिया दोनों से बनाकर रखता है। रशिया azerbaijan से भी अच्छी दोस्ती रखता है और armenia से भी रखता है, लेकिन हाँ क्लोज कल्चरल टाइज armenia के साथ ज्यादा है। और इधर इसका जो पड़ोसी है टर्की, ये बिल्कुल भी armenia के सपोर्ट नहीं करता। Turkey is completely in favour of Azerbaijan. Reason ये है कि azerbaijan पहले ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा था, दोनों कंट्रीज मुस्लिम मेजोरिटी हैं और कल्चरली काफी सिमिलर हैं। रशिया के armenia के साथ ज्यादा घनिष्ठ संबंध इसीलिए हैं क्योंकि रशिया का यहाँ पर एक मिलिट्री बेस है और कॉकेसस में बैलेंस ऑफ पावर बनाए रखने के लिए उसके लिए ये मिलिट्री बेस काफी इंपॉर्टेंट है और इसे वो छोड़ना नहीं चाहता, इसीलिए वो armenia का ज्यादा सपोर्ट करता है। हालांकि azerbaijan से भी रशिया के ठीक-ठाक रिश्ते हैं और जब भी लड़ाई हुई है तो दोनों के बीच में मध्यस्थता हमेशा रशिया ने ही की है। टर्की ज्यादा मध्यस्थता नहीं कर पाता है क्योंकि रशिया दोनों से बात कर, कर सकता है, armenia वाले टर्की से बातचीत नहीं करते हैं, तो इसीलिए रशिया ही मध्यस्थ के रूप में हमेशा सामने आया है, चाहे वो 94 हो या फिर 2020। तो रशिया का यहाँ पर एक बहुत बड़ा पीस कीपिंग फोर्स भी है Nagorno - Karabakh में, तो दोनों देश इस बात के लिए मान गए थे कि रशिया की पीस कीपिंग फोर्सेज रहेगी। ध्यान देना यूएन की नहीं, रशिया की पीस कीपिंग फोर्सेज यहाँ पर है, तो ये बताता है कि रशिया का कितना बड़ा इन्फ्लुएंस इस क्षेत्र में आज भी चल रहा है। तो युद्ध में, अ, समाप्ति तो आ गई थी 94 में, लेकिन उसके बाद भी कई बार इन दोनों देशों के बीच में छोटे-मोटे एक्सचेंज ऑफ फायर हो रखे हैं और कई बार इस तरह की फ्लेयर अप्स हो जाते हैं, जैसा अभी 2021 नवंबर में हुआ है। तो अब दोनों ही देशों ने एक दूसरे पर आरोप लगाया है। आज-, armenia कह रहा है कि इन्होंने लड़ाई शुरू करी, azerbaijan कह रहा है कि इन्होंने लड़ाई शुरू करी। एक और फैक्ट याद रखिएगा कि इस टेरिटरी को कहते हैं लाचिन कॉरिडोर। लाचिन कॉरिडोर ये वो टेरिटरी है जहां से Nagorno - Karabakh armenia से जुड़ा हुआ है। तो ये कॉरिडोर पर कंट्रोल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारा मिलिट्री सप्लाई Nagorno - Karabakh को armenia के द्वारा यहीं से दिया जाता है। तो ये लाचिन कॉरिडोर जो है इसको ब्रीफली बंद कर दिया था अभी ड्यू टू दिस फाइटिंग, लेकिन अब ये फिर से ओपन हो चुका है। और यूएन, यूरोपियन यूनियन, रशिया सबने कहा कि लड़ाई बंद कर दो, लेकिन चलती सबसे ज्यादा रशिया की है, तो रशिया ने सीज फायर एग्रीमेंट दोनों के बीच में साइन करवा दिया है फिर से, और स्थिति अभी के लिए तो स्टेबलाइज हो चुकी है, बट यू नेवर नो, कभी भी लड़ाई फिर से छिड़ सकती है, क्योंकि पिछले साल भी एक बार प्रॉपर सीज फायर हुआ था, लेकिन फिर एक साल बाद लड़ाई छिड़ गई है। अब आपके लिए यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब याद रखना जरूरी है, जो मैंने आपको मैप में बताया है कि इतिहास क्या रहा है, ज्योग्राफिकली टर्म्स क्या हैं, किसका कैस्पियन सी पर बॉर्डर है, किसका ब्लैक सी पर बॉर्डर है, इस तरह के फैक्ट आपसे यूपीएससी एग्जाम। ये वाला लेक, इसका नाम है लेक सेवान। तो मैंने आपसे जो सवाल पूछा था बिल्कुल शुरुआत में, उसका आंसर क्या होगा? लेक सेवान armenia में स्थित है, बिल्कुल सही। armenia की ब्लैक सी पर कोई कोस्ट लाइन है? नहीं, यहाँ पर है ब्लैक सी, तो यहाँ पर जॉर्जिया की कोस्ट लाइन है। Armenia is a landlocked country, इसकी कोई कोस्ट लाइन नहीं है। azerbaijan की कोस्ट लाइन है कैस्पियन सी पर और इसका कैपिटल है बाकू, और armenia का कैपिटल है येरेवान। तो यहाँ पर ये सेकंड वाला स्टेटमेंट जो है ये गलत है, और तीसरा भी गलत है। यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन का हिस्सा केवल armenia है, azerbaijan नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वन ओनली। तो आंसर इज सी, वन ओनली। तो ये याद रखिएगा कि ई ए ई यू जो कि एक, अ, रशिया के द्वारा लीड किया हुआ इकोनॉमिक यूनियन है, इसमें armenia मेंबर है बट azerbaijan मेंबर नहीं है, और बाकी के ज्यादातर देश जो हैं वो फॉर्मर सोवियत रिपब्लिक्स हैं। क्यूबा और उज्बेकिस्तान और मोल्डोवा, ये तीन यहाँ पर ऑब्जर्वर हैं। ये lecture आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो Unacademy के कोर्स के माध्यम से आप देश के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं तो स्पेशल क्लासेस जो कि फ्री होती हैं, उसके अलावा एक पेड क्लास प्लेटफॉर्म है हमारा जिसको प्लस या आइकॉनिक कहा जाता है। दोनों ही प्लेटफॉर्म को आप ज्वाइन कर सकते हैं if you have a subscription. जो भी सब्सक्रिप्शन आप अवेल करेंगे उसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा if you are using the code Mahipal. तो अगर आप दो हज़ार बाईस या तेईस या चौबीस की तैयारी कर रहे हैं उस अनुसार आप ट्वेल्व मंथ्स, ट्वेंटी फोर मंथ्स या थर्टी सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ऑप्शनल के कोर्सेज की भी यहाँ प्रिपरेशन करवाई जाती है और ये सारे कोर्सेज ईएमआई पर भी आप अवेल कर सकते हैं। ईएमआई कैसे अवेल करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक कीजिए और पूरा प्रोसेस आगे गाइड कर दिया जाएगा। हर वेंसडे को नए बैचेस बनते हैं, इन्हें ज्वाइन करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। मेरा एक एनसीईआरटी पॉलिटी कोर्स ऑनगोइंग है प्लस प्लेटफॉर्म पर, इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो plus subscribers please do join that. And अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और अभी हम टेंथ क्लास की एनसीईआरटी को नेक्स्ट lecture में स्टार्ट करेंगे। हमारी फ्री टेस्ट सीरीज है, इनका जरूर फायदा उठाइए। Thank you very much for watching this, have a great day.